आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कुछ उन क्वेश्चंस के बारे में जो कि मेरे यूट्यूब वीडियो पे काफ़ी सारे कमेंट आते हैं, लोग उसमें पूछते हैं mining से रिलेटेड कि जैसे कुछ सवाल हैं मैंने लिख रखे हैं, जैसे कि अगर लाइट चली गई mining करते हुए तो क्या होगा, और विड्रॉ कैसे करना है, सेल करके पैसे कैसे निकालने हैं। फिर कुछ लोगों ने पूछा है कि भैया लैपटॉप से mining करने के लिए सबसे अच्छा लैपटॉप कौन सा रहेगा, और mining करने पे लैपटॉप से कहीं लैपटॉप ख़राब तो नहीं हो जाएगा। तो मैं कोशिश करूंगा कि इन सब सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में दे सकूं।
हेलो दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूं एक बेहतरीन गेमिंग प्लेटफॉर्म के बारे में जिसका नाम है टकसाल। अगर आपकी ऑब्जर्वेशन स्किल अच्छी है, प्रिडिक्शन स्किल अच्छी है और आईक्यू अच्छा है तो ये गेम आपके लिए बना है। इस ऐप में आप अपने पैसे को एक गुना, दो गुना नहीं बल्कि नौ गुना तक बढ़ा सकते हो, वो भी हर पंद्रह मिनट में। बस आपकी ऑब्जर्वेशन स्किल अच्छी होनी चाहिए। अगर आप इस ऐप में दस रुपये इन्वेस्ट करते हो और जीतते हो तो आपको नब्बे रुपये मिलेंगे। ये ऐप सेफ है और इसे यूज़ करना भी काफ़ी आसान है। आपको क्या करना है कि जीरो से नौ के बीच में कोई भी एक नंबर को सेलेक्ट करना है और अगर आपका प्रेडिक्शन सही होता है तो आपके पैसे नौ गुना हो जाएंगे। और प्रेडिक्शन करने से पहले एक बार विनिंग लिस्ट जरूर देख लें। अगर आप ऐप को डाउनलोड करना चाहते हैं तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है।
तो सबसे पहला सवाल जो लोग पूछते हैं कि भैया अगर मैं लैपटॉप से माइन कर रहा हूँ या फिर डेस्कटॉप से माइन कर रहा हूँ और लाइट चली गई और मेरा लैपटॉप बंद हो गया तो क्या होगा, या फिर अगर गलती से शट डाउन हो गया तो क्या होगा। देखो एक चीज़ समझो आप कि mining ना, बिटकॉइन की mining या फिर किसी भी cryptocurrency की mining और कोयले की mining सेम है एक कॉन्सेप्ट में, हर तरीके से नहीं, एक कॉन्सेप्ट में कि जितनी देर आप कोयला माइन करते हो उतना देर आपका कोयला निकलता है। जैसे ही mining बंद, कोयला निकलना बंद। ऐसा तो है नहीं ना कि आपने कोयले की mining करना बंद कर दिया तो कोयला पूरा खो गया, लॉस्ट तो नहीं होता है ना। वैसे ही cryptocurrency में है, आप एक घंटे माइन करते हो, एक घंटे के बाद आपका डेस्कटॉप गलती से बंद हो जाता है, एक घंटे में जितनी cryptocurrency माइन हुई है वो आपकी, बाकी जहां बंद हो गया वहां से mining बंद। सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। अब दूसरा सवाल लोगों ने पूछा है कि इसको विड्रॉ कैसे करना है। तो मैंने कुछ वीडियो बनाया है, किसी में नाइस हैश को यूज़ किया है, किसी में दूसरे को यूज़ किया है। अब जैसे जल्दी ही एक वीडियो लाने वाला हूँ मैं अनमाइनेबल पे। तो हर प्लेटफॉर्म का एक अपना अलग-अलग मिनिमम विड्रॉल का क्राइटेरिया है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप अनमाइनेबल पे ट्रॉन कॉइन माइन करते हो तो मिनिमम पंद्रह कॉइन आपके पास होने चाहिए, तब आपके वॉलेट में वो ऑटोमेटिकली आ जाएगा। ठीक है, कोई चार्जेस नहीं है, एक परसेंट का पूल चार्ज है। पूल चार्ज जब आप mining करते हो तभी कट जाता है। अब पंद्रह कॉइन जब माइन हो जाएगा तो वो आपके पास आएगा। वहीं अगर आप बिट टोरेंट उसका कॉइन माइन करते हो तो चार सौ कॉइन मिनिमम होने चाहिए विड्रॉ करने के लिए। अभी के लिए बिट टोरेंट का प्राइस लगभग छब्बीस सत्ताईस पैसे के आसपास चल रहा है और ट्रॉन कॉइन का प्राइस पाँच रुपये कुछ पैसे के आसपास चल रहा है।
पर फिर भी आपको एक आइडिया देने के लिए बता देता हूँ, लगभग 100 से 150 रुपये का जब कॉइन माइन हो जाता है किसी भी प्लेटफॉर्म पे तो आप विड्रॉ कर सकते हो लगभग। अब वो डिपेंड करता है Cryptocurrency कौन सी है। अब जैसे बिटकॉइन आप माइन करने जाओगे तो उसमें मिनिमम विड्रॉल हो सकता है, अगर करेंसी में कन्वर्ट करोगे तो 300-400 रुपये के आसपास होगा। जब उतने का माइन हो जाएगा तब मिनिमम विड्रॉ मिनिमम विड्रॉल होगा। तो ऐसे ही अलग अलग Cryptocurrency पे डिपेंड करता है, किस प्लेटफॉर्म पे कर रहे हो उस पर डिपेंड करता है। फिर कुछ लोग पूछते हैं कि भैया माइन करना तो बता दिया, इसको बेचना कैसे है? देखो बहुत सिंपल है, आपको क्या करना है कि आपने माइन कर लिया, ठीक है। अब उस कॉइन को लेट से फॉर एग्जांपल हम मान के चलते हैं आपने ट्रॉन कॉइन को माइन किया है या फिर चलो बिटकॉइन को माइन किया है। अब आप बिटकॉइन को क्या करो कि crypto एक्सचेंज होते हैं, एक्सचेंज यानी कि कुछ वो ऐप्स जिनसे आप Cryptocurrency को सेल कर सकते हो और बाई कर सकते हो, उनके वॉलेट एड्रेस को, डिपॉजिट एड्रेस जो होता है उसको कॉपी करो और जहाँ से विड्रॉ करना है वहाँ पे डाल दो और ट्रांज उसको वहाँ पर भेज दो। अब जो भी तरीका होता है वो भेजने का, हर वेबसाइट का अलग अलग है। तो लेट से आपने एक बिटकॉइन माइन किया नाइस हैश पे, आपने उस एक बिटकॉइन को विड्रॉ कर लिया एक एड्रेस पे जो कि है वजीर एक्स का, तो वजीर एक्स में वो कॉइन आ जाएगा। अब वजीर एक्स से आप उस कॉइन को सेल कर दो, आपको पैसे मिल जाएंगे, उस पैसे को आप अपने बैंक में निकाल लो, सिंपल। फिर ये वाला सवाल तो मतलब बहुत लोग पूछते हैं कि भैया अगर हम लैपटॉप से mining कर रहे हैं तो हमारा लैपटॉप ख़राब तो नहीं होगा? देखो मैं कॉमन सेंस की बात करूँगा, ठीक है। कॉमन सेंस ये है कि जब आप mining करोगे तो आपका जीपीयू फुल इफिशियंसी पे वर्क करेगा, और जब कोई भी टेक्नोलॉजी बहुत पूरी इफिशियंसी पे अपने काम करती है तो हीट जनरेट करती है, गर्म होगा, ज़्यादा गर्म होगा तो कंपोनेंट फेलियर होंगे। इससे बचने का क्या तरीका है कि क्योंकि लैपटॉप में ना सारे कंपोनेंट बहुत कॉम्पैक्ट होते हैं, डेस्कटॉप में या फिर रिग में, रिग का पूरा कॉन्सेप्ट क्या होता है कि आप ग्राफिक कार्ड, मदरबोर्ड को दूर दूर रखो जिससे स्पेस ज़्यादा रहे और जो भी हीट जनरेट हो उसको निकलने की जगह रहे, ये होता है रिग। बेसिकली सीपीयू का ही एक बड़ा वर्जन है रिग। एक सीपीयू में 10 ग्राफिक कार्ड लगा दो, रिग हो गया। और सीपीयू में भी काफ़ी अच्छी खासी जगह होती है। वहीं आप लैपटॉप को देखोगे तो एक पतली सी प्लेट में मुश्किल से इतने पर, मोटे और इतने लंबे प्लेट में पूरा सीपीयू दे देगा वो आपको। अब उसमें अगर आप mining करोगे तो हीट ज़्यादा जनरेट होगी और हीट वेंटिलेशन का आप सिस्टम नहीं रखोगे, यानी गर्मी जितनी तेज़ी से अंदर क्रिएट हो रही है वो बाहर नहीं निकलेगी, एग्जॉस्ट नहीं होगी वहाँ से, तो कंपोनेंट फेलियर होगा और लैपटॉप ख़राब हो जाएगा। बचने का क्या तरीका है, या तो किसी ऐसी जगह पर माइन करो जहाँ पे ठंडा हो, या फिर कुछ ऐसा सिस्टम हो आपके पास, या फिर लेट से कि कूलिंग पैड है आपके पास, लैपटॉप पे लगा दिया नीचे और फिर mining कर रहे हो, मतलब आपका लैपटॉप ठंडा होना चाहिए। आ, मेरे हिसाब से तो 70 डिग्री से नीचे ही होना चाहिए, 60 से नीचे हो तो ज़्यादा बेटर है, ठीक है। तो टेम्परेचर डाउन रहे तब आप mining कर सकते हो, वरना दिन भर में चार पाँच घंटे कर लेना, एक एक घंटे के इंटरवल पे। लेट से एक घंटे माइन किया, फिर एक घंटे रहने दिया, फिर एक घंटे किया, क्योंकि टेम्परेचर ज़्यादा ऊपर ना जाने पाए और जाए भी तो ज़्यादा देर तक ना रहे, वरना चांसेस बढ़ेंगे कंपोनेंट फेलियर के। बिल्कुल रिस्क है, मैं वही चीज़ समझा रहा हूँ कि रिस्क है, लेकिन इतना भी नहीं है कि एकदम छुओ ही मत। कर सकते हो, अपने अपने उसके ऊपर है कि आप कितना रिस्क ले सकते हो। अब एकदम आप गधों की तरह 24 घंटे माइन करोगे तो मान के चलो कि आपका लैपटॉप छः सात महीने या एक साल में चला जाएगा, हो सकता है एक महीने में ही चला जाए। पर आप तीन चार घंटे करते हो और डेली नहीं करते हो, या फिर लेट से डेली करते हो तो एक एक घंटे के इंटरवल पे करते हो, या आपने एयर वेंटिलेशन बना रखा है, तो कुछ नहीं होगा आपके लैपटॉप को। फिर कुछ लोग कमेंट करते हैं कि भैया मेरे पास ये लैपटॉप है या फिर मेरे पास ये लैपटॉप है। किसी ने कमेंट किया कि मेरे पास तीन लैपटॉप हैं, मैं उन पे माइन करूँगा तो कितना प्रॉफिट होगा। अब देखो मैं ऐसे तो नहीं बता सकता ना, आप कह दो कि मैं मेरे पास एक मजदूर है उससे काम करवाऊंगा तो कितनी जल्दी घर बन जाएगा। ये तो डिपेंड करता है कि मजदूर की क्वालिफिकेशन क्या है, उसको आता कितना है। वैसे ही लैपटॉप में भी होता है कि लैपटॉप से mining कोई फ़र्क नहीं पड़ता, डिपेंड करता है कि आपके लैपटॉप में या डेस्कटॉप में जीपीयू कौन सा है, ग्राफिक कार्ड कौन सा है। जैसे मेरे लैपटॉप में है सिक्सटीन फिफ्टी, ठीक है। अब उसकी क्या हैश रेट आती है, क्या स्पीड है, क्या उससे आ, कितना mining हो सकता है, उसके ऊपर मैंने वीडियो बना रखा है। आपके लैपटॉप में कौन सा ग्राफिक कार्ड है, आपको उसको लेकर के गूगल पे सर्च करना पड़ेगा कि इसकी हैश रेट क्या आती है, यूट्यूब पे सर्च करना पड़ेगा, फिर वहाँ से आपको एक आइडिया लगेगा। जैसे टेन सॉरी सिक्सटीन फिफ्टी मेरा है, इससे ऊपर का है तो लेट्स से सिक्सटीन सिक्सटी है, सिक्सटीन सिक्सटी सुपर है, या फिर सिक्सटीन सिक्सटी टी आई है, ट्वेंटी सिक्सटी करके एक समथिंग कोई आता है, मुझे तो सही से नाम भी नहीं आता है, पर जो भी आता है मेरे वाले जी पी यू के ऊपर जो भी आते हैं, मुझे लगता है कि वो सब mining के लिए अच्छे हैं। क्योंकि एक बार तो मुझे मेरा भी अच्छा ही लगता है, मैं बस करता नहीं हूँ फुल टाइम, मैं बस ऐसे ही वीडियो बनाने के लिए थोड़ा बहुत कर लेता हूँ। बाकी मेरे जी पी यू के ऊपर जितने भी जी पी यू हैं वो सब अच्छे हैं। और आप अगर टेन फिफ्टी पे जाओगे या फिर नाइन समथिंग करके कुछ आते हैं तो मुझे नहीं लगता कि वो प्रॉफिटेबल होंगे, क्योंकि जितना वो माइन करेंगे उससे ज़्यादा कि वो बिजली खा जाएंगे। फिर लोग पूछते हैं कि भैया क्या हम कोई और कॉइन माइन कर सकते हैं। जैसे मैंने किसी वीडियो में इथीरियम बताया है, किसी वीडियो में ट्रॉन बताया है, किसी में बिटकॉइन बताया है, तो लोग अलग अलग प्लेटफॉर्म पे अलग अलग कॉइन माइन करना चाहते हैं, तो भाई आप कर सकते हो। जैसे मैंने जिसमें इथीरियम बताया, मैंने उसमें दिखाया कि आप मोनेरो भी माइन कर सकते हो, और जिसमें मैंने बिटकॉइन दिखाया, मैंने उसमें दिखाया कि आप माइन बिटकॉइन ही कर सकते हो, पर उनको आप एक्सचेंज कर सकते हो बाकी करेंसीज में, जिसमें आपका कुछ परसेंट लॉस होगा ऑब्वियसली। और तीसरा है अनमाइनेबल, जिसमें मैं वीडियो लाने वाला हूँ, उससे आप जो कॉइन चाहो वो कॉइन माइन कर सकते हो। मैंने बताया सिर्फ एक ही है, या फिर मैं हो सकता है एक ही बताऊंगा, पर आप माइन बहुत सारे तरीके हैं, मतलब बहुत सारे कॉइन्स हैं, कोई भी कर सकते हो। जैसे मैंने अभी हाल ही में बताया कि मोबाइल से बिटकॉइन कैसे माइन करें, उसमें एक प्रॉब्लम ये है जिसका मैं सॉल्यूशन ढूंढ रहा हूँ कि एक जीमेल आईडी पे आप पाँच दस मिनट से ज़्यादा माइन नहीं कर सकते हो। गूगल को पता चल जाता है और वो आपके रिसोर्सेज को हटा देता है, जो उसने आपको जीपीयू अलॉट किया हुआ है उसको हटा देता है। तो उसमें मैंने जहाँ मोबाइल mining बताया है उसमें मैंने ट्रॉन कॉइन माइन करना बताया है, ठीक है। तो लोग पूछ रहे हैं कि भैया मुझे बिट टॉरेंट माइन करना है, मुझे इथेरियम माइन करना है या फिर बिटकॉइन माइन करना है। तो सिंपल है, जहाँ पर हमने ट्रॉन कॉइन में टी आर एक्स लिखा हुआ है वहाँ पे आप बी टी टी लिख दो बिटकॉइन के, सॉरी बिट टॉरेंट के लिए, और बिट टॉरेंट का वॉलेट एड्रेस डाल दो, सिंपल। और लास्ट क्वेश्चन जो मैंने उठाया है, जो मुझे ठीक लगा, जवाब देने लायक लगा, कि क्या हमें वायर कनेक्शन होना ज़रूरी है इंटरनेट का या फिर वाईफाई से भी चल जाएगा। तो देखो भाई, दोनों ठीक है, किसी में कोई दिक्कत नहीं है। मैं वाईफाई लगा रखा हूँ, ठीक है, मेरे पास जियो फाइबर है, घर तक पहुँचा हुआ है, तो वो वाईफाई है। आप चाहो तो आप वायर कनेक्शन लगा लो, आप चाहो तो फ़ोन से हॉटस्पॉट ऑन करके कर लो, आप चाहो तो डेटा ऑन करके कर लो। नाम भर का इसमें डेटा लगता है, डेटा उतनी खास स्पीड नहीं चाहिए होती, एक मतलब नॉर्मल जियो का भी रिचार्ज है तो चल जाता है, उतनी अच्छी स्पीड नहीं चाहिए होती है, बस कंप्यूटेशन पावर चाहिए होती है। डेटा कनेक्टेड रहे हमेशा, मतलब ऑनलाइन रहे। ऐसा नहीं है कि डेटा नहीं चाहिए, डेटा कम चाहिए होता है तो आप डेटा ही बंद कर दो, डेटा ऑन रहे, थोड़ा सा स्लो भी रहेगा, चल जाएगा। बस कंप्यूटेशन पावर अच्छी होनी चाहिए। mining उस पर डिपेंड करती है, इंटरनेट पे कुछ खास डिपेंड नहीं करती। इंटरनेट बस कनेक्शन बनाए रखने के लिए यूज़ होता है। तो चाहे वायर हो, चाहे वाईफाई हो, चाहे हॉटस्पॉट हो, चाहे मोबाइल डेटा हो, सब वर्क करता है। तो उम्मीद है मैंने इस वीडियो में आपके सवालों के जवाब दे दिए होंगे या फिर जो भी दिए उनके सही से समझाए होंगे। अगर आपके कोई सवाल है जो मैं मिस कर गया तो आप नीचे कमेंट कर दो, मैं ट्राई करूंगा कि आपको कमेंट में रिप्लाई कर दूं, या फिर अगर उन पर एक डेडिकेटेड वीडियो बनाने लायक होगा तो मैं एक अलग से उस पर वीडियो भी बना दूंगा। और अगर इस वीडियो से आपको कुछ अच्छा जानने को मिला तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और मिलते हैं अगले वीडियो में।